जब हम आपको इमरजेंसी एंडोस्कोपी के लिए लेते हैं तो जैसा मैंने कहा, हम अपने साथ में क्रिटिकल केयर या एनेस्थीसिया के डॉक्टर को रखते हैं। आपको एनेस्थीसिया, आपको एंडोस्कोपी के दौरान कुछ असुविधा ना हो या कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो तो हम आपको ऑक्सीजन भी देते हैं एंड कोशिश करते हैं कि आपके सांस की नली या उसमें कुछ ब्लड ना चला जाए तो उसका पूरा सब इंतजाम करते हैं। जो एंडोस्कोपी हम करते हैं 90% हम कोशिश करते हैं कि बिना किसी ज़्यादा नींद की दवाई देके आपकी एंडोस्कोपी की जाए, ताकि आप होश में रहें और जो हम आपको इंस्ट्रक्शंस दें कि कहाँ सांस रोकना है, कहाँ सांस लेना है, आप हमारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर सकें। कुछ दवा हम देते हैं आपको गले में सुन्न करने के लिए, जिसे लोकल एनेस्थेटिक कहते हैं, जैसे जाइलोकेन, ताकि गला आपका सुन्न हो जाए। फिर हम गले के रास्ते से दूरबीन पास करते हैं। गले के रास्ते से दूरबीन पास करके, जैसा मैंने कहा, आपकी खाने की नली, खाने की थैली और ड्यूडेनम, हमको इसको प्रॉपरली एग्जामिन करते हैं। प्रॉपरली एग्जामिन करके हम देखने की कोशिश करते हैं कि खाने की नली में पूरी की पूरी सतह में कहीं किसी स्पॉट पर कोई घाव तो नहीं है या ईसोफेजियल अल्सर तो नहीं है जहां से ब्लड आ रहा है, नंबर वन। नंबर टू, हम देखने की कोशिश करते हैं कि खाने की नली में कोई नसें तो नहीं फूली हुई हैं जो फट रही हैं, जिसे हम कहते हैं ईसोफेजियल वेरिसिस। इसके बाद हम देखने की कोशिश करते हैं कि खाने की नली में कोई गांठ तो नहीं है जिससे खून रिस रहा है, जिसे हम कहते हैं ईसोफेजियल कैंसर। और फिर हम नीचे देखने की कोशिश करते हैं कि खाने की नली के नीचे के हिस्से में आपको कोई हाइटस हर्निया, कोई आपको रिफ्लक्स या कोई आपको मेलेरिविस टीयर तो नहीं है जहां से खून आ रहा है। ये मेन कारण है जहां से ब्लीडिंग खाने की नली से होती है। इसको एग्जामिन करने के बाद हम खाने की थैली में चले जाते हैं। जब खाने में थैली में जाते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या खाने की थैली में ब्लड कलेक्टेड है। अगर ब्लड कलेक्टेड है तो हम कोशिश करते हैं देखने की कि ये पुराना ब्लड है, डार्क ब्राउन कलर का हो गया है, या ये फ्रेश ब्लड है या ताज़ा खून है। हम उससे कलर से ये भी जज करने की कोशिश करते हैं कि ये फ्रेश ज़्यादा लाल है, इसका मतलब ये आर्टरी से आ रहा है या धमनी से आ रहा है, या ये पुराना खून है जो कि वीनस ब्लड हो सकता है, जो डार्क या ब्लूइश कलर में होता है। जब हम खाने की थैली में पहुंच जाते हैं तो हम आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि खाने की थैली के तीन हिस्से होते हैं। ऊपर का जो हिस्सा है उसे कहते हैं फंडस, बीच का हिस्सा होता है उसे कहते हैं बॉडी, नीचे के हिस्से को हम कहते हैं एंट्रम। तो हम सबसे पहले फंडस को एग्जामिन करते हैं एंडोस्कोप को पलट के। जो फंडस में सबसे मेन समस्याएं जो आती हैं, जो ब्लीडिंग कराती हैं, वो है खून की नस या फंडल वेरिसिस, या कभी-कभी एक बड़ा ट्यूमर जो नॉन कैंसरस होता है, लियोमायोमा, ये मुख्य कारण होते हैं जो खाने की जो थैली है उसके फंडस से ब्लड लेके आते हैं। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि आपको कोई फंडल वेरिसिस या लियोमायोमा तो नहीं है। खाने की जो थैली है उसमें हम देखते हैं कि आपको कहीं कोई गैस्ट्रिक अल्सर तो नहीं है या गैस्ट्रिक कैंसर तो नहीं है। फिर पूरी की पूरी खाने की थैली की हम ओवरव्यू लेते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि पूरी की पूरी खाने की थैली में आपको छोटे-छोटे छाले पड़े हुए हैं, जैसे दर्द निवारक दवाइयों से हो जाते हैं, जिसे एक्यूट इरोसिव गैस्ट्राइटिस कहते हैं, जिसके चलते ब्लीडिंग होने लगती है। इसके बाद हम देखते हैं कहीं आपका एंट्रम या खाने की थैली के आगे के हिस्से में कोई नस, कोई खून की नसें तो नहीं हैं जो बार-बार फटती हैं और जिनके फटने के चलते आपको खून की उल्टी हो रही है। तो खाने की थैली के हम तीनों एरियाज को एग्जामिन करते हैं, that is fundus, body and antrum, and हम जानने की कोशिश करते हैं कि खून कहां से आ रहा है। इसके बाद हम खाने की थैली से पाइलोरस के थ्रू ड्यूोडेनम में प्रविष्ट कर जाते हैं। जब हम ड्यूोडेनम में जाते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कहीं ड्यूोडेनम में आपको के बल्ब में आपको अल्सर तो नहीं है। अगर अल्सर है तो हम देखते हैं कि ये अल्सर किस लोकेशन में है, इंटीरियर वाल, सुपीरियर वाल या पोस्टीरियर वाल में है। हम देखने की कोशिश करते हैं कि इसमें कोई खून की नस दिखाई तो नहीं दे रही। हम ये खून देखने की कोशिश करते हैं कि खून इससे लगातार है, रिस तो नहीं रहा है। हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि इस पर खून का कोई थक्का तो नहीं जमा हुआ है, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं ये हमें आगे आपका जो ट्रीटमेंट है इसको डिसाइड करने में मदद करती हैं। इसके बाद जब एक बार हम ड्यूोडेनल बल्ब एग्जामिन कर लेते हैं तो इसके बाद हम आपका जो ड्यूोडेनम है उसके सेकंड पार्ट में चले जाते हैं। सेकंड पार्ट में हम देखने की कोशिश करते हैं कि कहीं कोई घाव तो नहीं है या कहीं कोई कैंसर जैसी बीमारी तो नहीं है। हम ये भी देखने की कोशिश करते हैं कि आपका जो पेपिला है या पित्ती की नली का मुंह है, उस पित्ती की नली के मुंह में कोई ट्यूमर या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है या खून पित्ती की नली में से तो नहीं आ रहा है। इतना सब एग्जामिनेशन से हम ये कंफर्म कर लेते हैं कि आपको वास्तव में ब्लीडिंग किस पॉइंट से हो रही है, किस कारण से हो रही है और इस कारण का निवारण हम एंडोस्कोपी द्वारा कर सकते हैं या आपको सर्जन की मदद की जरूरत है।